हुआ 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 है यूट्यूब चैनल इस्कूल इए ग्रूप जिसमें हम पढ़ रहे हैं क्लास 9 से क्लास 12 कि सभी इंपर्टन टॉपिक्स और आज मैं आपके सामने जो हाजिर हुआ हुआ तो ब्रिंग आउट दा इंपर्टाइंस ऑफ मैंटर एंड एंटी मैंटर ओके तो वट इस मैंटर एंटी मैंटर ओके तो पिटा एक छोटी सी पिन से लेकर एक एरोप्लेन तक एक रॉकिट तक आपकी सारी चीजे जो हैं मैंटर है इन डिस यूनिवर्स और मैंटर ठीके तो आपका उसमें चाहें गलेक्सी जिसमें आपका सोलर सिस्टम है पूरा सण हो अर्थ हो ठीक है वाटर हो एर हो जो भी चीज़ें हैं स्मौक हो एवरीटिंग मैंटर ठीक है जाम मैंटर जो होते हैं मोस सॉलिड भी हो सकते हैं matter is known as anti-matter, यानि कि जिन चीजों से मिलकर matter बनता है, उनकी ठिक opposite चीजों से मिलकर anti-matter बनता है, ठीक है, तो माल लिजे matter आपका particle से बना है, तो anti-matter आपका anti-particle से बना होगा, अब anti-particles क्या होते हैं, जैसे आपको पता है, कि हर material में atom में, हर material में nucleus होता है, ठीक है, उस nucleus में आपका proton पाया जाता है, proton particle होता है, तो proton particle consists positive charge, अब anti-proton जो होगा, वो negative charge का बना होगा, because these two particles must be anti-proton, anti-proton, ठीक है, like this, इसी तरी किसे बिटा आपका जिस electron है, उस पर negative charge मिलता है, so the anti-electron which is known as positron, उस पर positive charge होगा, ठीक है, याद अखना बीटा, जब भी matter और anti-matter एक दूसरे से मिलते हैं, they meet, तो क्या होता है, कबूम, वो होता है, आप ये समझ लिए कि बहुत बड़ी तबाही हो सकती है, तो matter और anti-matter को कभी भी मिलने नहीं देना चाहिए, ठीक है, बहुत सारी होलिवूड फिल्में भी इस पर बनी हैं, जिसमें matter और anti-matter को मिलाने की कोशिश करते हैं, कुछ villains और क्या होता है, हिरों को रोखता है, ठीक है, तो this is nothing but the matter and anti-matter's concept, ठीक है, I hope आपको इस समझ माया होगा, इसी थरह की छोटी छोटी वीडियो के लिए, हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, ठीक है, अगर आपको अच्छे लगती है, या आपको वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मिलते हैं, अब अपने next topic में तब तक के लिए, thank you very much.